नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की हमारी यह पेशकश जो है समस्त कर्मचारी, शिक्षक, अध्यापकों के लिए, चाहे फिर वो केंद्र के हों या फिर किसी भी राज्य के हों, क्योंकि हम आपको यहाँ प्रतिशत निकालना बताएँगे, वो भी डीए प्रतिशत, यानी कि आपका जब भी जो महँगाई भत्ता है वो दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट या पाँच परसेंट जब भी बढ़ता है तो आपकी सैलरी कितनी बढ़ जाएगी। तो अभी फ़िलहाल चौंतीस परसेंट केंद्रीय कर्मचारी डीए है और चार परसेंट बढ़कर अड़तीस परसेंट हो जाएगा। तो हम चार परसेंट जो डीए है बढ़ने वाला है, उससे हर महीने आपकी कितनी सैलरी बढ़कर मिलेगी वो आपको जोड़कर बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप भी खुद जोड़ना सीख जाएँगे। यानी हम आपको अंतर बताएँगे कि चौंतीस परसेंट डी पर आपको अभी इतनी सैलरी मिल रही है और अड़तीस परसेंट होने के बाद इतनी सैलरी मिलेगी, तो आप उसका अंतर भी जान सकेंगे। दोस्तों, एक सूचना दे दें हम आपको, ये फैमिली, ये चैनल आप समस्त कर्मचारी, शिक्षक, अध्यापकों के लिए समर्पित है। हम आपके ही काम की खबर आपको दिखाएँगे। तो दोस्तों, आप सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने विचार भी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आप क्या चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएँ। कोई गलती होती है तो हमें क्षमा करते रहें, क्योंकि हम आपके लिए ही खबर लेकर आते रहते हैं, आपकी आवाज़ उठाते रहते हैं। तो आइए, ये एक छोटा सा प्रयास हमने आपके लिए किया है, आपको पसंद ज़रूर आएगा। तो चलिए देख लेते हैं, लेट्स गो. तो दोस्तों, आज हम चार परसेंट डी का कैलकुलेशन करना सीखेंगे, प्रैक्टिकल बताएँगे बिल्कुल। आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो यकीन मानिए आप अपना जब भी डीए बढ़ेगा तो उससे आप जोड़ना सीख जाएँगे कि आपकी वेतन कितनी बढ़ती है। अभी चार परसेंट जो केंद्र सरकार बढ़ाने जा रही है उसमें आपकी वेतन कितनी बढ़ जाएगी, यानी कि फ़िलहाल अभी वर्तमान में चौंतीस परसेंट डी है और अड़तीस परसेंट डी पर आपका वेतन कितना बढ़ेगा, तो ये हम समझने वाले हैं। तो हम क्या करते हैं, मान लेते हैं मूल वेतन किसी कर्मचारी का मिनिमम तीस हज़ार मान लेते हैं और मध्यम यानी कि एक कर्मचारी का तृतीय श्रेणी कर्मचारी उसका मूल वेतन पचास हज़ार। अधिकतम तो आप सभी को पता है जो सचिव स्तर के होते हैं उनका वेतन हाई होता है। तो हम यहाँ केवल मिनिमम और एक मध्यम ले ले रहे हैं, मान के चलते हैं किसी का तीस हज़ार है और किसी का पचास हज़ार है। तो चलिए आपको अंतर भी बताएँगे हम कि चौंतीस परसेंट डी ए पर वेतन कितनी मिल रही थी और अड़तीस परसेंट पर कितनी मिलेगी, ये अंतर हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने दो वेतन लिए हैं और दो दो उदाहरण उसके मानेंगे, यानी कि तीस हज़ार जिसकी मूल वेतन है उसका हम चौंतीस परसेंट डी ए पर वेतन निकालेंगे कितना डी ए मिल रहा था, और फिर अड़तीस परसेंट डी ए पर निकालेंगे। उसी प्रकार से फिर हम पचास परसेंट, पचास हज़ार जो मूल वेतन है उसमें हम चौंतीस परसेंट डी ए पे निकालेंगे और फिर अड़तीस परसेंट पे निकालेंगे और उनका अंतर देखेंगे कि कितने रुपए आपकी चार परसेंट डी ए पर बढ़ रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं हम तीस हज़ार मूल वेतन जिसका है, तो तीस हज़ार मूल वेतन जिसका है उस पर हम चौंतीस परसेंट डी ए से गणना करेंगे कि उसको चौंतीस परसेंट डी ए कितना मिल रहा है, और फिर उसके बाद अड़तीस अड़तीस परसेंट देखेंगे तो चौंतीस परसेंट और अड़तीस परसेंट में कितना अंतर है, यानी कि कितने रुपए उसके चार परसेंट डी ए पर बढ़ जाएँगे। तो चलिए हम करते हैं, आप इसको देखें, अभी चार परसेंट का बता रहे हैं। अब जब भी कोई भी आपका, आप चाहे स्टेट के गवर्नमेंट हो, स्टेट कर्मचारी हो या फिर केंद्र के हों, आपकी सरकार जो भी आपका डीए बढ़ाएगी, कभी भी कितना भी बढ़ाए, एक दो तीन चार पाँच परसेंट, तो आप इस वीडियो एक बार देख लेंगे तो आप खुद से जोड़ना सीख जाएंगे। तो चलिए, मूल वेतन हम यहाँ पे तीस हज़ार है, ये तीस हज़ार हमने लिख दिया है। इसमें क्या करते हैं, चौंतीस परसेंट आपका डीए है, ये चौंतीस, यहाँ प्रतिशत है, इसको हटाएंगे तो बटे में नीचे आपका सौ आ जाएगा। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, प्रतिशत जब भी निकालते हैं तो जिस संख्या के पीछे प्रतिशत लिखा हुआ है उसका प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो उसके नीचे बटे में सौ जाएंगे और इसको अब आप सॉल्व कर देंगे। तो सॉल्व कर देंगे, दो बिंदी से ये दो बिंदी काट देंगे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन सौ बच रहे हैं और यहाँ चौंतीस बच रहे हैं, इनका आपको गुणा कर देना। तो चलिए हम वो भी यहाँ करेंगे रफ में, चौंतीस गुणित तीन सौ, तो आप तीन का कर लें, दो बिंदी बाद में बढ़ा देना, चार तिया बारह, हासिल जाइए एक, तीन तिया नौ और एक दस और दो बिंदी। तो आप देख सकते हैं दस हज़ार दो सौ रुपये ये डीए है, चौंतीस परसेंट जब डीए है तब तीस हज़ार मिनिमम सैलरी पर। जिसकी मूल वेतन तीस हज़ार है उसका जो है दस हज़ार दो सौ रुपये डीए मिल रहा है चौंतीस परसेंट से। अब चलिए अड़तीस परसेंट पर जोड़ते हैं, तो यहाँ लिख देते हैं अड़तीस प्रतिशत डीए। तो मूल वेतन वही रहेगी तीस हज़ार, फिर वही पद्धति रहेगी, गुणा करेंगे हम, अड़तीस का परसेंट प्रतिशत निशान हटाएंगे तो बटे में सौ आ जाएगा। यहाँ दो बिंदी से दो बिंदी काट देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले ये चौंतीस था तो चौंतीस गुणा हमने तीन सौ में किया था, अब तीन सौ फिर है अड़तीस हैं, तो यहाँ गुणा आप कर दें अड़तीस गुणित तीन सौ। ये हमने इसलिए लिखा, बिंदी का भी गुणा नहीं कर रहा, बाद में आप बिंदी जोड़ दें, गुणा आप सभी जानते हैं। तो तीन करते हैं, आठ तिया चौबीस, असल गई दो, और तीन तिया नौ, दस ग्यारह और दो बिंदी। तो ये आप देख सकते हैं ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये डीए कितना हो रहा है जब अड़तीस प्रतिशत, वेतन मूल वेतन है तीस हज़ार रुपये मूल वेतन। अब आप देख सकते हैं ग्यारह हज़ार चार सौ अड़तीस परसेंट डीए पर आया है और ये आप देख सकते हैं चौंतीस परसेंट पर आया था दस हज़ार दो सौ। इसको घटा लेते हैं आप दस हज़ार दो सौ, तो यहाँ आप घटा लेंगे, चार में से दो जाएंगे तो दो बचेंगे, एक ऐसे ऐसे, यानी बारह सौ रुपये आपके बढ़ रहे हैं। चार परसेंट डीए पर आपकी प्रति माह प्रति माह बारह सौ रुपये बढ़ जाएंगे आपके।
जिसका मूल वेतन तीस हज़ार रुपये है। तीस हज़ार पर जो है चार परसेंट पे बारह सौ रुपये बढ़ रहे हैं। ठीक है तो चौंतीस परसेंट जब डीए था तो उसको डीए में दस हज़ार दो सौ मिल रहे थे और जब चार परसेंट और बढ़ जाएगा, अड़तीस परसेंट हो जाएगा तो उसको ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये मिलेंगे। यानी कि ग्यारह हज़ार चार सौ में से दस हज़ार दो सौ हटाएँगे तो बारह सौ रुपये आपका इसका अंतर आ रहा है। यानी कि जिसका मूल वेतन तीस हज़ार है उसके इस चार परसेंट डीए से बारह सौ रुपये बढ़ जाएँगे। तो चलिए अब जो है पचास हज़ार जिसका मूल वेतन है उस पर हम जोड़ लेते हैं। तो चौंतीस परसेंट पर जोड़ेंगे पहले और जिसका मूल वेतन पचास हज़ार रुपये है। तो चलिए उसी विधि से करेंगे, पचास हज़ार यहाँ लिखेंगे आप और गुणा करेंगे चौंतीस और प्रतिशत निशान हटेगा तो बटे में सौ हो जाएगा। यहाँ आप दो बिंदी से दो बिंदी काट दें, यहाँ पाँच सौ है गुणित चौंतीस में, तो आप कर दें चौंतीस गुणित पाँच सौ, क्योंकि दो बिंदी अपन बाद में लिख लेंगे। तो पाँच गुणा करेंगे, पाँच चौके बीस, हासिल जाएगी दो और पाँच तीन पंद्रह सोलह सत्रह और दो बिंदी है, तो सत्रह हज़ार रुपये इसका डीए आ रहा है, चौंतीस प्रतिशत डीए जब है और मूल वेतन कितनी है पचास हज़ार। अब हम निकालते हैं अड़तीस परसेंट डीए पर, चार परसेंट की बढ़ोतरी पर मूल वेतन पचास हज़ार है, तो उसी विधि से निकालेंगे। यहाँ लिखेंगे पचास हज़ार गुणित करेंगे अब अड़तीस का, क्योंकि चार परसेंट डीए बढ़ाया है। उसी प्रकार से यहाँ से प्रतिशत निशान हटाएंगे तो बटे में हंड्रेड आ जाएगा, सौ हो जाएगा। इस दो बिंदी से दो बिंदी काट देंगे आप। आप देख सकते हैं यहाँ भी पाँच सौ बचना है, यहाँ आ गए अड़तीस गुणित पाँच सौ। इन दो बिंदी के बाद में गुणा कर देना, जोड़ देना बाद में इनमें। तो यहाँ करते हैं गुणा पाँच का अड़तीस में, तो पाँच अट्ठे चालीस की सुपर हासिल जाएगी चार और पाँच तीन पंद्रह और चार उन्नीस और दो बिंदी ऐसी कैसी। अब आप देख सकते हैं उन्नीस हज़ार डीए आ गया अड़तीस परसेंट जब हुआ है तब, मूल वेतन पचास हज़ार है। अंतर आप देखें उन्नीस हज़ार ये जो है अड़तीस परसेंट पे और चौंतीस परसेंट पे था सत्रह हज़ार। आप यहाँ घटा लेंगे दो हज़ार रुपये का अंतर आ गया। ये दो हज़ार रुपये का अंतर आ रहा है चार परसेंट डीए से बढ़ने से, यानी कि चौंतीस परसेंट डीए था तब डी जो डीए सत्रह हज़ार मिल रहा था और अड़तीस परसेंट जब हुआ तो डीए उन्नीस हज़ार मिल रहा है, यानी इन दोनों के बीच का अंतर आप देख सकते हैं दो हज़ार रुपये बढ़ जाएंगे चार परसेंट डीए पर। यानी कि जिनकी मूल वेतन आप, हमने ये एग्जाम्पल के लिए लिया है, हम दोस्तों आपको बता दें कि तीस हज़ार भी लिया है और पचास हज़ार भी लिया है। हो भी सकता है किसी की हो ना भी हो, चौंतीस पैंतीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस उनचालीस चालीस या उसमें भी कोई गुणांक दस का पचास का हो, ऐसे ही पचास हज़ार या सैंतालीस हज़ार दो सौ हो, बयालीस हज़ार सात सौ हो, एस पचास हज़ार, इक्यावन हज़ार बावन तो उससे आप जोड़ सकते हैं। या सिंपली हमने आपको बताया ताकि इस एग्जाम्पल से कम से कम वाले भी जोड़ना सीख जाएंगे और अधिक से अधिक वाले भी जोड़ना सीख जाएंगे। ये मात्र आपके उदाहरण के लिए हमने बताया। तो दोस्तों इस प्रकार से चार परसेंट डी ए पर तीस हज़ार जिनकी सैलरी है मूल वेतन उनके बारह सौ रुपये बढ़ रहे हैं और जिनकी सैलरी पचास हज़ार मूल वेतन है उनके दो हज़ार रुपये बढ़ रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जो एक साधारण कर्मचारी होता है निम्न वर्ग का, तो उसके लिए ये कितने मायने रखते हैं। तो ये प्रति माह बढ़ेंगे और जैसा कि अब आप देखते हैं कि इतना जो बड़ा है आपका दो महीने लेट यदि आपको मिला, जैसे कि अब ये सितंबर की वेतन जो अक्टूबर में मिलना है उसमें मिलेगा तो ये बढ़ के मिलेगा। अब आपकी जुलाई की वेतन अगस्त में मिलना थी और अगस्त की वेतन सितंबर में मिली, यानी कि दो महीने का आपको एरियर मिलेगा। तो अब आप समझ सकते हैं एरियर बारह सौ चौबीस सौ रुपये का जो है एरियर आपका मिलना है। अब इसमें भी यदि आपका जो कटना कटौतरा होता है वो काटने के बाद आपको हो सकता है थोड़े से इसमें कम मिले, यदि इसमें नहीं काटेंगे तो जो फिर इसमें आपको पूरा मिल जाएगा। दो हज़ार जिनको बढ़ना है उनको चार हज़ार एरियर मिलेगा और जिनको जितना बढ़ना है उस हिसाब से आप जोड़ लें ये जोड़ के, और उस प्रकार से आप अपना एरियर भी निकाल सकते हैं। तो चूंकि ये बात दो महीने के एरियर की है, कभी कभी चार महीने हो जाते हैं, पाँच महीने भी हो जाते हैं, छः महीने भी हो जाते हैं, तो उसी प्रकार से आप इस अंतर के माध्यम से अपना एरियर भी निकाल सकते हैं कि कितने महीने का आपका एरियर बन रहा है और कितना आपको मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो जो हमने बनाई है प्रैक्टिकली उससे आप सीख जाएंगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस से प्रतिशत निकालना भी हम सीख सकते हैं कि इसका इतना कितना प्रतिशत हुआ, तो वो उसी विधि से हमने इस वीडियो को बनाया है, आप लोगों तक पहुंचाया ताकि आप लोग इससे सीख सकें। तो दोस्तों कोई सुझाव है हमें दे सकते हैं तो ज़रूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारी फैमिली पर आपको कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि आपका एक लाइक एक शेयर हमारे लिए मोटिवेट करता है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।